नमस्कार दोस्तों, आज हम एक बेहद दिल्चस्प विशेपर चर्चा करने वाले हैं। जंगल का असली राजा कौन है? शेर या तेंदुए? ये सवाल सदियों से लोगों के मन में है और आज हम इसका जवाब ढूंडने की कोशिश करेंगे। तो चलिए, आज जानते हैं जंगल में राज किसका है? क्या शेर की ताकत और उसकी दहाड उसे जंगल का राजा बनाती है? या फिर तेंदुए की चाला की और फुर्ती उसे इस खिताब का हगदार बनाती है? शेर का या तेंदुए का? दोनों ही जानवर अपने अपने तरी और उसके शिकार करने के तरीके के लिए जाना जाता है. अपनी दमदार बॉडी और दहाड से सब को डरा देता है. उसकी मानस्पेशियां और उसकी ताकत उसे जंगल का सबसे खतरनाक शिकारी बनाती है. 150 से 250 किलो तक कोई भी शिकार इसके पंजों में फंस जाए तो बच नहीं सकता. शेर का शिकार करने का तरीका भी बेहट खास होता है. वह अपने जुण के साथ मिलकर शिकार करता है, जिससे उसकी सफलता की संभावना बढ़ जाती है. पर क्या तेंदवा कुछ कम है? तेंदवा भी एक बेहट खतरनाक शिकारी है. लेकिन उसकी खासियत उसक पर चाई पर छलांग लगाने में माहिर होता है। और जुंड में शिकार करने का हुनर सब को पता है। शेर की ताकत और तेंदुए की फुर्ती दोनों ही अद्वितिये हैं और दोनों ही अपने अपने तरीके से जंगल में राज करते हैं। तो जंगल का असली राजा कौन है? ये सवाल हमेशा से ही लोगों के मन में रहा है और इसका जवाब देना आसान नहीं है। ये तो आप पर है कि ताकत को ज्यादा तवज्जो देते हैं या फिर चतुराई को। शेर की ताकत और तेंदुए की चालाकी दोनों ही अद्वितिये हैं और दोनों ही अपने अपने तरीके से जंगल में राज करते हैं। अगले वीडियो में और भी मज़ेदार जानवरों को राद करेंगे। हम जानेंगे कि अन्य जानवरों की क्या खासियते हैं और वे कैसे जंगल में अपना जीवन व्यतीत करते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया और जय हिंद। हमें उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और आप हमारे अगले वीडियो का इंतजार करेंगे।